अस्सलाम वालेकुम dear children. Hope you all are good. Dear children, कल हमने दो क्वेश्चंस किए थे तो आज हम lesson measurement का क्वेश्चन नंबर थ्री का सी पार्ट करने जा रहे हैं। ठीक है बच्चा? तो क्वेश्चन क्या है? If one K G of flour costs rupees twenty and you have taken a 20 kg pack, then how much do you have to pay to the shopkeeper? Dear children, क्या आपको क्वेश्चन समझ में आया? अगर आप में से किसी को क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है तो मैं बताती हूँ क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन हमें बोल रहा है if one K G of flour flour कहते हैं हम आटे को, आटा, ठीक है, कॉस्ट कीमत, अगर एक किलोग्राम आटे की कीमत है ट्वेंटी, ठीक है, and you have taken a twenty K G pack, K G stands for kilogram, ठीक है, अगर एक केजी एक किलोग्राम आटे की कीमत है रुपीज ट्वेंटी और आपने लिया है एक आटे का बैग, उसमें कितना है ट्वेंटी केजी, उसमें ट्वेंटी किलोग्राम है, then how much do you have to pay to the shopkeeper. Shopkeeper कहते हैं दुकानदार को। आपको कितना पे करना है, कितना देना है शॉपकीपर को, ठीक है। तो हम लिखेंगे कैसे हम इसको सॉल्व करेंगे। यह है क्वेश्चन नंबर थ्री का सी पार्ट, ठीक है। इसका क्वेश्चन आप खुद लिखोगे तो हम इसका सॉल्यूशन लिखेंगे, ठीक है बच्चा। Cost of one K G of flour, ठीक है, cost of one K G of flour, ठीक है, कितना है rupees twenty. Flour we have taken, हमने कितना लिया है, शाबाश, ट्वेंटी किलोग्राम का एक बैग, ठीक है, एक बैग लिया है। सो, हमने कितना पे करना है, so the amount So the amount we have to pay किसको? टू द शॉपकीपर. शॉपकीपर कितना देना है? Twenty multiply by twenty, twenty multiply by twenty. हम ट्वेंटी को ट्वेंटी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो वो आता है four hundred. Twenty into twenty equals to four hundred, ठीक है। अगर आपको ट्वेंटी का टेबल याद नहीं है तो आप इस तरह से भी कर सकते हो, ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी। पहले इस जीरो के साथ इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करो, करोगे, ठीक है। Zero zero jar zero, remember anything multiply by zero is always zero, ठीक है बच्चा। Zero zero jar zero, zero two jar zero. As पहले ही मैंने कहा anything multiply by zero is always zero. Two zero jar zero, इस पहले वाले को छोड़ना है। टू टू जार फोर, इसको आप प्लस करोगे, ठीक है। जीरो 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 और जीरो जीरो फोर फोर, तो आया यहाँ पे फोर हंड्रेड। हमने कितना पे करना है, दुकानदार को कितना देना है, हमने देना है फोर हंड्रेड, ठीक है बच्चा। तो ये था सी पार्ट। अब last D part, if one K G wheat flour makes forty chapatis, how many chapatis can you make from four K G wheat flour? ये आपका होम असाइनमेंट है, आप करना। अगर नहीं आया आपको तो मुझे बताना, मैं आपको ये समझाती हूँ और मैं आपको ये मैं हेल्प करूंगी, ठीक है। डी पार्ट का मतलब क्या है, मतलब मैं आपको समझाती हूँ, आप इसकी, अ, प्रैक्टिस करना, कोशिश करना खुद ही, ये आपका होम असाइनमेंट रहेगा। If one K G wheat, wheat flour makes forty chapatis, ठीक है, अगर एक किलोग्राम व्हीट फ्लोर की फोर्टी चालीस चपातीज बनती है, ठीक है, एक किलोग्राम की फोर्टी चपातीज बनती है, चालीस, अ, हाथ की रोटियां, ठीक है। How many chapatis can you make from four K G wheat flour? तो अगर आपको दिया, दिया जाएगा फोर किलोग्राम, चार किलोग्राम व्हीट फ्लोर, ठीक है, तो चार किलोग्राम फ्लोर की आप कितनी चपातीज बना सकते हो, ठीक है। ये आपका होम असाइनमेंट है, आप खुद करना इस क्वेश्चन को। तो कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए खुदा हाफिज एंड टेक केयर।